Hello everyone, welcome to our YouTube channel PCP classes. तो आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो ये जो क्वेश्चन नंबर टू है ये चैप्टर सेवन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से लिया गया है और इसमें ये कह रहा है कि हमें डिस्टेंस पता करना है इस दोनों के बीच में जो ये पॉइंट्स हैं। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले मैं चाहूँगा मुझे मोटिवेट करने के लिए आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। तो लेट्स स्टार्ट दिस क्वेश्चन. तो जैसा कि ये दो पॉइंट है, मैं एक बार लिख लेता हूँ इसको। लेट जो ये दोनों पॉइंट है ए, तो ये है थ्री माइनस टू और minus three two, three minus two और जो सेकंड पॉइंट है ये है माइनस थ्री टू। तो क्योंकि हमें इस दोनों के बीच का डिस्टेंस निकालना है तो हम यहाँ पर जो डिस्टेंस फॉर्मूला है इसका यूज़ करेंगे। तो by distance formula A B is equal to X two minus X one का होल स्क्वायर और Y two minus Y one और होल स्क्वायर अंडर रूट। तो यहाँ पे ये जो एक्स वन और X two Y one Y two, तो यहाँ पे ये जो पहला पॉइंट है तो हम इसको एक्स वन वाई वन लिख सकते हैं और दूसरे पॉइंट को एक्स टू वाई टू बोल सकते हैं। तो जैसे एक्स वन वाई वन मतलब ये एक्स वन है और ये वाई वन और ये एक्स टू है और ये वाई टू। तो जब हम इसके अंदर पुट करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस थ्री माइनस जो एक्स वन है ये थ्री है और इसका होल स्क्वायर, फिर प्लस वाई टू और वाई वन। तो जो वाई टू है ये टू है और माइनस जो वाई वन है ये माइनस टू है, तो हम यहाँ पे माइनस टू इस तरीके से लिख लेंगे और ये इसका होल स्क्वायर है अंडर रूट। तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स का होल स्क्वायर और टू प्लस टू इसका होल स्क्वायर जो कि हो जाएगा थर्टी सिक्स और टू प्लस टू तो फोर, फोर का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन अंडर रूट। तो थर्टी सिक्स को जब हम सिक्सटीन में ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा फिफ्टी टू अंडर रूट। तो इतना यूनिट जो अंडर रूट फिफ्टी टू है ये इतना यूनिट हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये ए बी के बीच का डिस्टेंस आ गया। तो इसमें अगर हम अपने क्वेश्चन को देखें तो यहाँ पे जो ऑप्शन ए है 52 unit, under root 52 unit, ये हमारा सही ऑप्शन होगा। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं ऑप्शन ए इज करेक्ट. तो आई होप कि ये क्वेश्चन आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.